आपके दिमाग में ये सामान्य छवि है कि गाड़ी चलाने वाला पुरुष होगा। यदि हाँ, तो अभी आप उस नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस में नहीं आए। सामाजिक दबावों से तय हो कि व्यक्ति की पर्सनल चॉइसेस क्या हैं, ऐसे में किसी व्यक्ति ने इन सामाजिक दबावों के भिन्न कोई इंडिविजुअल चॉइस एक्सरसाइज की है तो यह गर्व की बात है, यह सामान्य बात है। इस पर हैरान होने का आपका कोई हक नहीं है, क्योंकि आपकी हैरानी किसी अन्य व्यक्ति की सहजता को बाधित करती है। हमारा समाज इस बात को एनकरेज नहीं करता है कि हम सेक्सुअलिटी को लेकर, जेंडर आइडेंटिटी को लेकर, सेक्सुअल प्रेफरेंसेस को लेकर, sex education को लेकर, इन सारी चीजों को लेकर खुलकर बातचीत कर सकें। नमस्ते दोस्तों, प्लीज सिट डाउन में आपका स्वागत है। मान लीजिए कि आप एक पुरुष हैं और आपको घर का काम करना अच्छा लगता है, अच्छा ना भी लगता हो आप करते हैं। और जब आप घर पे काम कर रहे होते हैं तभी मान लीजिए कि बाहर बेल बजती है और कोई अतिथि आता है, कोई काम के लिए आता है, किसी अन्य वजह से बेल बजी। उस समय आपकी प्रतिक्रिया क्या होती है, घर वालों की प्रतिक्रिया क्या होती है और उस अतिथि की प्रक्रिया क्या होती है जो उस समय पहुंचा है। यदि आप एक पुरुष हैं और घर का काम कर रहे हैं, रसोई में काम कर रहे हैं, सफाई का काम कर रहे हैं, कुछ अन्य काम कर रहे हैं। अभी हम इस बात पर चर्चा नहीं कर रहे हैं कि पुरुषों को काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। हम मानकर चल रहे हैं कि ये बात सेटल हो चुकी है। ये बात सेटल हो चुकी है कि पुरुषों का घर का घरेलू काम करना एक अच्छी बात है, लेकिन उसके बावजूद हमारी प्रतिक्रिया क्या होती है? क्या हम झट से अपना सामान जो हम काम कर रहे थे उसे छोड़कर ड्राइंग रूम में आकर बैठ जाते हैं, या आने वाला व्यक्ति हमारी इस व्यवहार पर, हमारे जब हम हमें काम करते हुए देखता है तो सहज नहीं रहता? ये वे स्थिति हैं जो बताती हैं कि हमारे समाज में अभी इस चीज को लेकर नॉर्मलाइजेशन नहीं हुआ है। आज के इस वीडियो में हम ऐसी ही कुछ चीजों की चर्चा करने वाले हैं जिनके विषय में हमारा यह मानना है कि ये चीजें अब नॉर्मलाइज होनी चाहिए। क्योंकि इस बात को समझिए, समाज में व्यवहार का परिवर्तन जब तक वह चीजें परिवर्तित व्यवहार जब तक नॉर्मलाइज नहीं होता तब तक वह अनफॉर्चुनेटली एक टैबू बना रहता है, और जब तक वह टैबू बना हुआ है तब तक समाज बदला नहीं। यानी कि आप दोस्तों के बीच सोशल मीडिया पर या दूसरी जगहों पर यह कहें कि आप आपको ऐसे कार्य करना पसंद है जो कार्य समाज में अब तक सामान्य नहीं माने जाते थे, इससे काम नहीं चलेगा। जब तक समाज एक इकाई के तौर पर इनके लिए स्वीकार्यता नहीं लेकर आता, और यह स्वीकार्यता इन चीजों के सामान्यीकरण से होती है।
कई बार हम जाने अनजाने इस सामान्यकरण का विरोध कर रहे होते हैं, मसलन हम चुटकुले बनाकर ऐसा करते हैं। तो कुल मिलाकर हम कुछ चीजों की चर्चा करने वाले हैं जिसके बारे में हमें मानना है कि इन्हें Normalise करना चाहिए। पहली चीज, हमारे समाज में फॉर सम रीजन यह मान लिया गया है कि व्यक्ति द्वारा अपनी पर्सनल boundaries तय करना अनुचित है। बार बार मान लिया गया कि व्यक्ति जब अपने बारे में बात करता है तो ये बुरी बात है, ये कोई स्वार्थ की बात है, जबकि सच्चाई ये नहीं है। यानी आपके परिवार के लोग, आपके दोस्त या आपके कामकाज जहां आप करते हैं ऑफिस के लोग, मान लीजिए आपकी किन कुछ सोशल ऑब्लिगेशंस को लेकर आप कहते हैं कि चलिए चाय पीने चलते हैं, और आपका दोस्त कहता है नहीं मैं नहीं जाऊंगा, या मुझे नहीं जाना है, मेरा मन नहीं है, या कोई अन्य सोशल ऑब्लिगेशन, किसी पार्टी में चलते हैं, किसी शादी में चलते हैं, या बैठो मेरे साथ बैठकर बात करो। ऐसे में जब दूसरा व्यक्ति, चाहे वह आपका परिवार का व्यक्ति हो, आपका दोस्त हो, आपका कोई सहकर्मी हो, वह जब नो कहता है तब क्या आपका निष्कर्ष यह होता है कि यह व्यक्ति स्वार्थी है, ये अच्छा नहीं है या अशिष्ट है? मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि उस व्यक्ति ने ऐसा कर कर अपनी पर्सनल boundaries एक्सप्रेस की हैं और हमारे मन में इसके लिए इज्जत, सम्मान होना चाहिए। हर जगह पर आपको रेसिप्रोसिटी नहीं देखनी है कि इसने कहा था तो मैं चाय के लिए चला गया था, अब इसकी भी मजबूरी होनी चाहिए कि ये मेरे साथ जाए। नहीं, हर व्यक्ति को अपनी पर्सनल boundaries तय करने का हक है और हमें इसे Normalise करना है। हमें इसे सामान्य मानना है कि आपने किसी व्यक्ति से कुछ सुझाव दिया, बात कही और उसने नो कहा, तो पहला नॉर्मलाइजेशन आपको नो को लेकर करना है, क्योंकि ये नो एक स्वस्थ समाज की निशानी है। नो कहना भी और नो को स्वीकार करना भी। इसलिए पर्सनल बाउंड्री सेट करना और पर्सनल boundaries एक्सप्रेस करना नीड टू बी नॉर्मलाइज्ड। इसी क्रम में दूसरी चीज जो हमारे समाज को लगातार जरूरत है और ना जाने क्यों हम इसकी लगातार उपेक्षा करते हैं, यह है मानसिक स्वास्थ्य के लिए मदद लेने को एक बुरी चीज मानना। देखो वो तो पागल है, पागलों के डॉक्टर के पास जा रहा है, उसको कुछ मेंटल प्रॉब्लम है जिस वजह से वह मेंटल हेल्थ सपोर्ट ले रहा है।
सच्चाई यह है कि हम में से अधिकांश को मानसिक स्वास्थ्य को लेकर मदद की जरूरत होती है, थेरेपिस्ट की जरूरत होती है, हमें किसी सहयोग की जरूरत होती है, हमें किसी प्रोफेशनल हेल्प की जरूरत होती है। और इस मनोवैज्ञानिक संकट के समय में मनोवैज्ञानिक मदद लेना, प्रोफेशनल मदद लेना need to be normalised. It is important that we do it. आप किसी विदेशी व्यक्ति से बात कीजिए जो किसी आ, किसी भी उन्नत सब जो देश माने जाते हैं वहां से आता है, वह अपने थेरेपिस्ट के पास जाने को लेकर इतने सहज हैं कि ठीक वैसे है जैसे कि किसी क्लब में जाना, किसी दोस्त से मिलने जाना, ऐसे ही थेरेपिस्ट के पास जाना। इसे लेकर किसी तरह का टैबू हमें अन्य समाजों में उस पैमाने पर नहीं दिखाई देता जितना हमारे यहां दिखाई देता है। इसलिए यदि हम एक मानसिक रूप से स्वस्थ समाज चाहते हैं तो हमारी जिम्मेदारी है कि हम मेंटल हेल्थ सपोर्ट लेने को, मेंटल हेल्थ केयर को Normalise करें। हमारा यह वीडियो उन चीजों के बारे में है जिन्हें Normalise करने की जरूरत है और हम लगातार आग्रह कर रहे हैं कि इन्हें टेढ़ी निगाह से देखना बंद किया जाए, इन्हें बुरा मानना बंद किया जाए, इन्हें असामान्य मानना बंद किया जाए, इन्हें सामान्य माना जाए। लेकिन जाहिर है कि अगर आप मुझसे बात कर रहे हैं तो जिस चीज को लेकर मैं सबसे ज्यादा आग्रही हूं वह यह है कि हम अपनी Career choices को लेकर जो गैर पारंपरिक Career choices हैं, भविष्य बनाने के, रोजगार के वे रास्ते जो कि पारंपरिक नहीं हैं, सरकारी नौकरी कर लेना, डॉक्टर बन जाना, इंजीनियर बन जाना, आईएएस बन जाना, इसके अलावा भी तो कितनी बड़ी दुनिया है ना। तो कोई व्यक्ति जब जानते बूझते एक भिन्न तरीके का करियर पाथ चुनता है तो उसे हैरानी से देखना, उस पर आश्चर्य व्यक्त करना, उस पर तरस खाना, उसे असामान्य मानना बंद करना चाहिए। कोई व्यक्ति स्टार्टअप करना चाहता है, कोई व्यक्ति गीत संगीत करना चाहता है, कोई व्यक्ति आ, किसी अन्य किस्म के रोजगार में जाना चाहता है जो कि डॉक्टरी नहीं है, जो कि इंजीनियर होना नहीं है, जो कि सिविल सर्वेंट या सरकारी नौकरी नहीं है। इस डाइवर्स कैरियर पाथ को लेकर हमें नॉर्मलाइजेशन की जरूरत है। इसके लिए हमें जो स्थापित करियर पाथ हैं, एक तो उन्हें बहुत औ में भरकर, बहुत हैरानी में भरकर, बहुत खुशी में भरकर देखना बंद करना होगा, और दूसरा जिन्हें हम अब तक गैर पारंपरिक किस्म के, के रोजगार या कैरियर पाथ या भविष्य मानते रहे हैं, उन्हें लेकर हमें और ज्यादा एक्सेप्टेबिलिटी, स्वीकार्यता दिखानी पड़ेगी। We need to normalise non traditional career paths.
तो तीन चीजें हुई। चौथी महत्वपूर्ण चीज जिस पर मैं आपका ध्यान चाह रहा हूं, जिसके बारे में हमने शुरुआत में चर्चा की, Gender equality within household. परिवार के अंदर कामकाज को लेकर, परिवार की जिम्मेदारियों को लेकर एक लैंगिक बराबरी का भाव, इसे Normalise करने की जरूरत है। मैंने कहा कि कॉग्निशन के लेवल पर अब तमाम सभ्य समाज मानता है, पढ़े लिखे लोग मानते हैं कि हाँ भाई मदद करनी तो चाहिए, लेकिन ये मदद का सवाल नहीं है, ये बराबर जिम्मेदारी का सवाल है। ये जैसे किसी और का काम है वैसे आपका काम है। सिर्फ सवाल आप, आप काम करने के लिए तैयार हैं या नहीं है का नहीं है। कई अन्य व्यक्ति भी जब ये काम कर रहा है तो उसे लेकर आप सहज हैं कि नहीं। क्या आपके दिमाग में सामान्य छवि यह है कि रसोई में स्त्री काम कर रही होगी? आपके दिमाग में यह सामान्य छवि है कि गाड़ी चलाने वाला पुरुष होगा? यदि हां, तो अभी आप उस नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस में नहीं आए। पुरुष को रोने का, पुरुष को बच्चे को सुलाने का, पुरुष को खाना बनाने का बराबर हक ही नहीं है, जिम्मेदारी भी है, और उससे भी ज्यादा ऐसा करते समय किसी की भवें न चढ़ें, किसी को हैरानी न हो, कोई व्यक्ति इस पर आश्चर्य व्यक्त न करे, कोई व्यक्ति इस पर चुटकुले न सुनाए, यह इस व्यक्ति का हक है। यदि आप उसे यह एहसास कराते हैं कि हाउस होल्ड जिम्मेदारियों में जेंडर्ड भूमिका से परे जाना कोई हैरान करने वाली बात है, आश्चर्यचकित करने वाली बात है, तब आप इस नॉर्मलाइजेशन के रास्ते में आए हुए हैं। मैं बार-बार आग्रह कर रहा हूं कि विद इन हाउस होल्ड, एक घर के अंदर घरेलू जिम्मेदारियों में Gender equality अहम है। इसी से जुड़ा हुआ अगला हिस्सा आता है और इसका संबंध है पर्सनल चॉइसेस की इज्जत करना। किसी व्यक्ति ने किससे शादी की, आपको इस पर हैरानी नहीं होनी चाहिए। कोई किसी व्यक्ति का सेक्सुअल पार्टनर कौन है, it has nothing to do with you. किसी व्यक्ति ने क्या शिक्षा चुनी और कौन सी शिक्षा नहीं चुनी, it's not open to comment for you. किसी व्यक्ति की लाइफस्टाइल मिनिमलिस्ट है या एक्स्ट्रावेगेंट है, that's nothing to do with you. सामाजिक दबावों से तय हो कि व्यक्ति की पर्सनल चॉइसेस क्या हैं, ऐसे में किसी व्यक्ति ने इन सामाजिक दबावों के भिन्न कोई इंडिविजुअल चॉइस एक्सरसाइज की है तो यह गर्व की बात है, यह सामान्य बात है। इस पर हैरान होने का आपका कोई हक नहीं है, क्योंकि आपकी हैरानी किसी अन्य व्यक्ति की सहजता को बाधित करती है।
किसी व्यक्ति ने क्या कपड़े पहने और आप उस पर टिप्पणी कर रहे हैं, किसी व्यक्ति ने कौन सी आ, कार ली, किसी व्यक्ति ने कौन सा भोजन लिया, किसी व्यक्ति ने कौन सी शिक्षा ली, किससे शादी की, किससे किससे रिलेशनशिप में गया, ये उसकी इंडिविजुअल चॉइसेस हैं और इंडिविजुअल चॉइसेस जो हैं उन्हें Normalise करने की जरूरत है क्योंकि क्योंकि इनसे समाज समावेशी बनता है, इंक्लूसिव बनता है। अगर सभी लोग एक्सपेक्टेड इंडिविजुअल डिसीजन लेंगे तो समाज बदरंग, बदसूरत, बदबूदार होगा। समाज इसलिए खूबसूरत है क्योंकि इसमें लोगों की डिसीजंस में, इंडिविजुअल डिसीजंस में डाइवर्सिटी है। इससे अगला हिस्सा आता है सेक्सुअलिटी से रिलेटेड। हमारे समाज में यौनिकता को लेकर, सेक्सुअलिटी को लेकर, जेंडर आइडेंटिटी को लेकर, सेक्सुअल प्रेफरेंसेस को लेकर बातचीत करने को Normalise नहीं किया गया है। इसके बहुत सारे प्रमाण हमारे आसपास हैं। कोई व्यक्ति जब ऐसा करने की कोशिश करता, अभी हाल में हमारी एक दोस्त ने सोशल मीडिया पर सेक्सुअलिटी पर बातचीत करने की कोशिश शुरू की, शानदार काम कर रहे हैं, लेकिन उनकी सबसे बड़ी चुनौती क्या है? उनकी चुनौती है कि लोग सेक्सुअलिटी पर बात करने का मतलब यह लगाते हैं मानो को कोई व्यक्ति सेक्सुअली अवेलेबल है। इससे ज्यादा बेहुदा बात क्या हो सकती है? दूसरी उनकी चुनौती है कि हमारे समाज में इन पर बात करने के लिए भाषा ही नहीं है, जो इस बात का प्रमाण है कि हमारा समाज इन पर ओपन डिस्कशन नहीं करता है। हमारा समाज इस बात को एनकरेज नहीं करता है कि हम सेक्सुअलिटी को लेकर, जेंडर आइडेंटिटी को लेकर, सेक्सुअल प्रेफरेंसेस को लेकर, sex education को लेकर, इन सारी चीजों को लेकर खुलकर बातचीत कर सकें। हमारे यहां इसे असामान्य माना जाता है, लोग फुसफुसा कर बात करते हैं, लोग डर कर बात करते हैं, लोग अगर बात करते हैं तो दूसरे लोग उनके बात, उनकी बातें करने के बारे में बात करते हैं। इसका मतलब है कि हम सेक्सुअलिटी पर होने वाले डिस्कोर्स को Normalise नहीं कर पाए हैं। हमें पब्लिक स्पेसेस में इन पर बातचीत को Normalise करना होगा और जब तक वह नहीं होता तब तक हमें ऐसे सेफ स्पेसेस बनाने होंगे जहां पर यह बातचीत हो सके, इस बातचीत को प्रोत्साहित किया जा सके, प्रमोट किया जा सके। इससे समाज में इनके आधार पर होने वाले डिस्क्रिमिनेशन को रोका जा सकता है। अगर हम इन चीजों को लेकर खुलकर बात नहीं करेंगे तो समाज में बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो सेक्सुअल प्रेफरेंसेस की वजह से उत्पीड़न सह रहे होंगे, जेंडर की वजह से उत्पीड़न सह रहे होंगे, सेक्सुअलिटी की वजह से उत्पीड़न सह रहे होंगे, मैरिटल रेप सह रहे होंगे और इस किस्म की दूसरी चीजें सह रहे होंगे। इसलिए ये छोटी सी बात कि आपके इर्द गिर्द ऐसा स्पेस आप बना पाते हैं जिसमें सेक्सुअलिटी को लेकर बातचीत हो सकती है, यह आपका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है सेक्सुअलिटी के डिस्कोर्स को Normalise करने में। यदि आप इस बात पर हंसते नहीं हैं, इस बात पर कनखियों से नहीं देखते, इस बात पर आपको शर्मिंदगी नहीं होती, तो आप एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, क्योंकि आप एक ऐसे डिस्कोर्स को Normalise कर रहे हैं जो दुर्भाग्य से हमारे समाज में अब तक Normalise नहीं है। अब अंतिम और सातवीं बात यह यह है कि यह देश इसलिए खूबसूरत है क्योंकि इस देश में बहुत शानदार विविधता है, सांस्कृतिक विविधता है। पिछले दिनों मैं छत्तीसगढ़ के इंटीरियर इलाके में था। बस्तर के इस इलाके में हम लोगों ने वह लाल चींटियों से बनी हुई चटनी खाई। अब मैं ये तो नहीं कह सकता कि मुझे बहुत स्वादिष्ट लगी, क्योंकि स्वाभाविक है कि मेरे अपने टेस्ट बड्स हैं और मेरे, मेरी अपनी एक आ, स्वाद को लेकर समझ है, और जाहिर है मैं जानता था कि जो चीज़ मैं खा रहा हूँ वह चींटियों से बनी हुई आ, चटनी है। लेकिन क्या मैं इसके आधार पर उन आदिवासियों को, छत्तीसगढ़ के निवासियों को जज करूंगा कि वे ये खाते हैं, वे, वे ऐसी चीज खाते हैं जो हमारे यहां सामान्यतः नहीं खाई जाती? नहीं, मैं इस बात की इज्जत करूंगा, बल्कि इसी सम्मान के तहत मैंने उस चीज को चखा। हमारे समाज में सामाजिक और सांस्कृतिक विविधता है। लोग, लोगों के सामाजिक व्यवहार अलग-अलग हैं, शादी ब्याह करने को लेकर, कपड़े पहनने को लेकर, नाचने को लेकर, खाने को लेकर, गाने को लेकर। हमें इसे एक्नॉलेज करना होगा, स्वीकार करना होगा, इसे एनकरेज करना होगा, इसकी स्वीकार्यता बढ़ानी होगी, बल्कि हमें दरअसल इसका सेलिब्रेशन करना होगा। हमें इस बात का को लेकर गर्व करना होगा कि कल्चरल डाइवर्सिटी है। ये सातवीं और महत्वपूर्ण चीज थी कि अगर हम कल्चरल डाइवर्सिटी को Normalise नहीं करेंगे तो मूलतः यह उसी चीज का लक्षण होगा कि हम चाहते हैं सब हम जैसे हो जाएं। हमारा, हम जिस व्यवहार में हैं, हमारा सामाजिक व्यवहार, सांस्कृतिक व्यवहार सामान्य है और बाकी सबका सांस्कृतिक व्यवहार असामान्य है। वो ऐसे कपड़े क्यों देखते हैं, वो ऐसे पूजा क्यों करते हैं, वो ऐसा खाना क्यों खाते हैं। हमें इसे लेकर Normalise करना होगा। तो इन सात चीजों का नॉर्मलाइजेशन यदि हम कर पाते हैं तो हम पाएंगे कि हमारे समाज में बहुत सारी चीजें जिन्हें अकारण बिना किसी वजह से जज किया जाता है, जिनके आधार पर लोग फैसले कर लेते हैं या बुरा मानते हैं, उन्हें वह चीजें सामान्य नहीं लगती, वह स्थिति खत्म होगी और हमारा समाज अधिक स्वीकार्य, अधिक सहिष्णु और अधिक खूबसूरत बनेगा। शुक्रिया।